Hello everyone, welcome to PrincyEducation channel. Friends, आज हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे class 10 RS Aggarwal की बुक से गाइस न्यू एडिशन से एक्सरसाइज 3C का question number 11। So I hope previous वाले सभी क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिए हैं ना। Now question number 11 solve करेंगे। थोड़ा सा डिफरेंट है बट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है एंड एग्जाम में पहले आया हुआ भी है, सो इसलिए इस क्वेश्चन को स्पेशली अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। सो आपको दो इक्वेशन दी है, a x upon b minus b y upon a equals to a plus b. Second equation a x minus b y equals to two a b and solve these equation by using cross multiplication method. Cross multiplication method use करके ही सॉल्व करना है हमें, एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन से सॉल्व नहीं करना, राइट। सो कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन, तो आइए देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, आपकी जो लीनियर इक्वेशन होती है वो a one x plus b one y plus c one equals to zero and second a two x plus b two y plus c two equals to zero की फॉर्म में होती है, राइट। इट मीन्स जो आपको ये अपॉन में वैल्यूज़ दी है, इनको आपको नीचे आपकी जो वैल्यू है डिनोमिनेटर की, इसको आपको रिमूव करना है। सो हम क्या करेंगे, इन दोनों में एलसीएम ले लेंगे। ए बी का एलसीएम ऑब्वियसली ए बी ही आएगा वापस। सो बी से बी कैंसिल, ए रह जाएगा तो ऊपर ए की ए, ए एक्स में मल्टीप्लाई हो जाएगी, that means a x a square x minus a से ए कैंसिल, बी रह जाएगा तो बी के ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो b square y equals to a plus b. LCM लेना आपको अच्छे से आता है ना। नाउ ए बी कहाँ चला जाएगा, इनके साथ मल्टीप्लाई में। So a square x minus b square y equals to a b into a plus b, या फिर आप लिख सकते हैं multiply a square b plus a b square, right. So a square x minus b square y equals to this, but ये हमें इस फॉर्म में लाना है, राइट में जीरो के equal, that means a square x minus b square y minus a square b plus a b square equals to zero. Guys इसे आप ब्रैकेट में ले लीजिएगा क्योंकि a one x plus b one y plus c one की फॉर्म में हमें लिखना है। सो, इसे इक्वेशन अगर आपने 1 माना है, ये आपको ये 2 है, ठीक है, ये आप 3 मान लीजिए। एंड ये आपको next equation a x minus b y equals, left side ले आइए, minus two a b equals to zero. So इसे आप इक्वेशन 4 मान लीजिए। सो ये दोनों अब आपकी इक्वेशन हो गई है। नाउ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से हम इनको सॉल्व करेंगे। X y one b one c two b one b two c one c two a one a two b one b two, right. So x upon b one c two minus b two c one equals to Y upon c one a two minus c two a one, c one a two minus c two a one equals to one upon a one b two minus a two b one. So guys इतने सारे क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिए हैं। सो अब ये कंसेप्ट तो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा, मैंने बहुत डीपली बहुत अच्छे से समझाया हुआ है कि this is your cross multiplication method, और हम तो डायग्राम से ही सॉल्व करते हैं। इस तरीके से हमने यहाँ पर मल्टीप्लाई कर ली और आपका ये फॉर्मूला आ जाता है। एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, ये इस वाली टर्म को इसके इक्वल पुट करेंगे, इस वाली टर्म को फिर इसके इक्वल पुट करेंगे, तो यहाँ से एक्स इक्वल्स टू ये जो अपॉन वाली वैल्यू है इधर मल्टीप्लाई वन में चला जाएगा, तो b one c two minus b two c one upon a one b two minus a two b one ही आ रहा है ना। एंड जब इसको इसके इक्वल पुट करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, तो y equals to c one a two minus c two a one upon a one b two minus a two b one. यही रट्टाफिकेशन कर रखा है ना, बट मैंने आपको जैसे सिखाया है, जो भी स्टूडेंट्स मुझसे जुड़े हुए हैं, देख रहे हैं सारी वीडियोस, सो उनको मालूम है रट्टाफिकेशन हमें नहीं करना है, हमें तो डायरेक्टली फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है। सो, यहाँ से हम लोग देखते हैं कि आपकी ए वन और ए टू, यानी कि ए वन की वैल्यू कितनी है आपकी ए स्क्वायर है, ए टू की वैल्यू आपकी ए है, राइट। बी वन और बी टू, बी वन की value minus b square, b two की value minus b, c one की value minus a square b plus a b square, ठीक है, एंड यहाँ पर minus two a b, right. Now b one b two की value minus b square and minus b. भाई हम तो क्रॉस चेक जरूर करेंगे। A one a two, a square और a minus b square minus b minus a square b plus a b square and minus two a b, वही सही है हमारी वैल्यू। नाउ यहाँ पुट कर दीजिए एक्स अपॉन बी वन की value minus b square, c two की value minus two a b minus b two की value minus b, c two की वैल्यू, सी वन की value minus a square b. Guys बाहर ब्रैकेट के बाहर आपका माइनस है, ठीक है, तो ये वाली टर्म भी दोनों आपस में माइनस हो जाएगी, कोई बात नहीं। हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं, आ, दोनों के साइन चेंज कर लेते हैं। आप इसे क्या लिख सकते हैं, minus a square b and minus a b square, इस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं ना। ब्रैकेट ओपन कर लेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus a square b minus a b square, right. क्योंकि हमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए हमारी। इक्वल्स टू वाई अपॉन, फिर से एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, minus b square minus two a b minus minus b minus a square b minus a b square, ठीक है, वाई अपॉन, ठीक है। नाउ क्या है, सी वन ए टू, तो minus a square b minus a b square और ए टू की वैल्यू आपकी ए है, minus c two a one, तो minus two a b into आपका क्या आ जाता है, a square, right guys. So हम यहाँ पर इस साइड लिख लेते हैं वन अपॉन, क्योंकि जिससे कि हमारा ये पोर्शन अलग हो जाएगा, हम आगे यहाँ पे सॉल्व कर सकेंगे। So one upon a square into minus b minus A into minus B square. Now इसमें हमने A one B two minus A two B one की वैल्यू पुट कर दी, राइट। सो क्रॉस चेक तो बनता है, minus B square minus two A B minus B minus A square B minus A B square minus A square B minus A B square into A minus two A B into A square, A square into minus B, A into minus B square. भाई सही है, ठीक है। यही होता है गाइस कैलकुलेशन करने का तरीका। अगर आपने यहीं पे थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया ना, क्वेश्चन पूरा गलत हो जाता है, राइट। सो इसलिए क्रॉस चेक जरूर कर लीजिएगा। एक्स अपॉन, अब मल्टीप्लाई करते हैं माइनस माइनस प्लस, तो क्या हो जाएगा two A B cube minus, यहाँ करेंगे मल्टीप्लाई तो क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, ठीक है, एंड प्लस माइनस माइनस, तो क्या हो जाएगा A square B square. Now minus minus plus and plus minus minus, तो क्या हो जाएगा ए बी क्यूब, ठीक है। तो minus A square B square and B की जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो A B cube, right, equals to Y upon A की मल्टीप्लाई करेंगे minus A square B minus, sorry यहाँ पे ए क्यूब हो जाएगा गाइज, ए स्क्वायर है, ए की मल्टीप्लाई करेंगे तो ए क्यूब बी माइनस ए की ए में करेंगे तो minus A square B square equals to, ये आपका अपॉन अभी तो भाई वैल्यू रह जाती है, ये माइनस इसकी मल्टीप्लाई करेंगे माइनस माइनस प्लस, ठीक है। Now two A B and A square है तो क्या हो जाएगा ए और ए, ए स्क्वायर ए क्यूब, यानी कि टू ए क्यूब बी। भाई यही बहुत बड़ी कैलकुलेशन है। ए की ए स्क्वायर बी में की तो ए स्क्वायर की ए में करेंगे ए क्यूब, बाकी as it is, minus A और ए, ए स्क्वायर और B square as it is, ठीक है। ए स्क्वायर की ए में करेंगे ए क्यूब, बाकी टर्म एज इट इज, तो minus minus plus, right. Now one upon minus A square B minus minus plus A B square. Clear guys? Now अब आप देख रहे हैं यहाँ पे plus two A B cube है या माइनस ए बी क्यूब है, तो एक टर्म क्या हो जाएगी माइनस हो जाएगी। So x upon A B cube minus A square B square equals to Y upon, यहाँ पे माइनस ए क्यूब बी है, यहाँ पे टू ए क्यूब बी है, तो यहाँ पे एक रह जाएगी, यानी कि आपका A cube B minus A square B square, ये टर्म एज इट इज, इसमें से एक माइनस हो जाएगी, equals to one upon minus A square B plus A B square आपका एज इट इज रहने वाला है, राइट। अब इस एक्स वाले टर्म को पहले इसके इक्वल, वाई वाले टर्म को फिर इसके इक्वल पुट कर देंगे। So x upon A B cube minus A square B square equals to one upon minus A square B plus A B square, right है ना गाइस, सही लिख रहे हैं ना हम लोग, साइन की कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, माइनस और माइनस माइनस प्लस, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, x equals to A B cube minus A square B square upon minus A square B plus A B square आ जाता है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से देखते हैं क्या कॉमन आ रहा है गाइस, क्या कॉमन आ रहा है दोनों में से। यहाँ से आपका ए कॉमन, यहाँ से बी स्क्वायर कॉमन, तो ब्रैकेट में क्या रह गया, यहाँ पे तो रह गया बी एंड यहाँ पे रह गया माइनस ए अपॉन, यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है दोनों से ए एंड बी, यानी कि ए बी कॉमन आ रहा है, तो ब्रैकेट में क्या रहता है, यहाँ पे माइनस ए एंड यहाँ पे plus B, right. A B यहाँ से दोनों से ए और यहाँ से दोनों से बी, तो minus A and plus B रह जाता है। क्लियर है इतना? सो, हम माइनस ए प्लस बी को क्या लिख सकते हैं guys, A B square into B minus A upon A B into, इसे बी माइनस ए की फॉर्म में वापस लिख सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो अब बी माइनस ए से बी माइनस ए कैंसिल, ठीक है, ए से ए कैंसिल, एक बी से एक b cancel, that means x की वैल्यू क्या आ गई आपकी, बी आ गई। अब भाई कॉफिशिएंट वैल्यू कुछ और तो नहीं आई गाइज, यही आएगी क्योंकि कॉफिशिएंट वैल्यू ए और बी के टर्म में है, तो आंसर भी आपका ए और बी के टर्म में ही आएगा, राइट। सो एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारी, यहाँ से बी आ गई। नाउ अब इस y वाली टर्म को इस वन वाली टर्म के इक्वल पुट करेंगे, so y upon a cube b minus a square b square equals to one upon minus a square b plus a b square. So यही है ना, a cube b minus a square b square equals to minus a square b plus a b square. Now y equals to a cube b minus a square b square upon minus a square b plus a b square. So again हम लोग देखते हैं क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ दोनों से ए स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, इन दोनों से बी कॉमन आ जाएगा, तो ब्रैकेट में क्या रह जाएगा, ए माइनस बी, ठीक है। ए स्क्वायर से एक ए रह जाएगा, यहाँ पे बी आपका बाहर आ गया। नाउ ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर तो बाहर आ ही गया, तो यहाँ पे बी हमने कॉमन लिया तो बी रह जाएगा ब्रैकेट में अपॉन, ठीक है। यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है दोनों में से, ए स्क्वायर और ए में से ए, बी और बी स्क्वायर में से b common, right. So bracket में क्या रह जाता है आपका, माइनस ए और यहाँ पे प्लस बी रह जाता है। सो गाइज आप देख रहे हैं यहाँ पर ए माइनस बी, यहाँ पे माइनस ए प्लस बी है, यानी कि साइन अपोजिट है। It means अगर हम यहाँ पर क्या करें, माइनस कॉमन ले लें, ठीक है, माइनस कॉमन ले लें तो हम क्या कर लेंगे इसको, a square b into a minus b upon minus a b, तो साइन चेंज हो जाएंगे, ए माइनस बी के हो जाएंगे, ये बात समझ आई? कभी भी इस तरीके से हो तो आप क्या कर लीजिए, माइनस कॉमन ले लीजिए। इस टर्म से हमने माइनस कॉमन ले लिया, या फिर आपकी लैंग्वेज में कह दें कि एक माइनस वन का मल्टीपल यहाँ पर और एक माइनस वन का मल्टीपल हमने दोनों इस तरीके से कर लिया। माइनस वन माइनस वन क्या होता है, प्लस वन होता है, कोई फ़र्क तो नहीं पड़ा। तो इस माइनस वन का मल्टीपल हमने इस ब्रैकेट में कर दिया, तो minus minus plus and minus plus minus b, and ये माइनस वन बाकी बाहर रह गया। तो इससे तो कोई कन्फ्यूज़न नहीं है, अब तो कोई डाउट नहीं है। Minus one minus one plus one ही होता है, कोई फ़र्क तो नहीं पड़ा। तो एक माइनस वन तो बाहर रह गया माइनस में, एंड एक माइनस वन अंदर जाकर साइन चेंज कर दिया, minus minus plus and plus minus minus, right. So हम देख रहे हैं यहाँ से a minus B से a minus b cancel, b से b कैंसिल, एक a से एक a cancel, that means y equals to ये माइनस ए यहाँ से रह जाता है। So x equals to b और y equals to minus a आपका आंसर आ जाता है फाइनली कि जो टर्म है x equals to be और y equals to minus a आपका आंसर है। सो, जो आंसर है क्योंकि कोफिशिएंट वैल्यू a और b के फॉर्म में है, इसलिए आंसर भी आपका ए और बी के फॉर्म में ही आएगा। समझ आ गई ना गाइस? तो जल्दी से लाइक कर दीजिए एंड कमेंट कर दीजिए, यस मैम मुझे समझ आ गया। एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल Subscribe करना मत भूलिएगा, बेल आइकन पे ऑल प्रेस कर दीजिएगा। सो समझ आ गया किस तरीके से हमने इस फॉर्म को इस फॉर्म में कन्वर्ट किया है एंड इस फॉर्म को अपने लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में then हमने स्टेप बाय स्टेप अपना सॉल्यूशन किया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, जैसे ही आप एक स्टेप लिखे तुरंत क्रॉस चेक कीजिए, फिर लिखा फिर क्रॉस चेक किया, जिससे कि आपका कोई भी मिस्टेक ना हो। गाइज यही तरीका होता है इस तरीके के क्वेश्चन को इजीली सॉल्व करने का, क्योंकि अगर आप लास्ट में यहाँ देखेंगे मिस्टेक हो गई तो फिर आप दोबारा से जाएंगे यहाँ चेक करेंगे, होच पोच सब मिस्टेक कट पिट, तो आपका आंसर सारा गलत हो जाता है, सब कंफ्यूजिंग हो जाता है और टाइम वेस्ट हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है जब हमारा क्वेश्चन गलत हो हम दोबारा से ठीक करें। ठीक है, तो हमें exam में ये प्रॉब्लम नहीं करनी है, हमें स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते जाना है। सभी क्वेश्चन आप बहुत ईजिली सॉल्व कर लेंगे एंड जल्दी से अपने फ्रेंड्स को आ, सभी को शेयर कर दीजिए कि ये आ गया हमारा न्यू एडिशन का सारा सॉल्यूशन। अब भाई हमारी सारी प्रॉब्लम्स दूर होने वाली है, क्योंकि हम मैथ्स के सारे टिप्स यहाँ पर सॉल्व करेंगे, सब समझेंगे, सारे सॉल्यूशन करेंगे एंड ईजिली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करेंगे एंड जो आगे लास्ट में exam के टाइम में अपडेट नोटिफिकेशन आएंगे उसके अकॉर्डिंग सारी स्टडी करेंगे। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.